NawabMalik की लड़कियों की जायदाद कितनी है ये कोई पूछता है? NawabMalik एक यूपी से चल के जो है आम आदमी की तरह गया था।
कभी कबाड़ी वाले थे, आज वो तीन हज़ार करोड़ के मालिक बन चुके हैं NawabMalik.
तीन हज़ार करोड़ तो खाली देखने में है, जो असली है वो तो कई हज़ार करोड़ और मिलेगी। एक आम आदमी चल के जो बॉम्बे में जाता है उसकी रोटियां खाने के लिए नहीं मिलती उसको। और NawabMalik जो इतने थोड़े समय में जो है ना एक पूरी मिल्कियत का जो है ना मालिक बन बैठा है, ये कहाँ से आया? गलत काम करके ही आया है। इसका पूरा परिवार ही जो है ना ड्रग्स के धंधे में है। और Bollywood, Bollywood का नाम बदल के ड्रगवुड कर देना चाहिए, ड्रगवुड। डेढ़ साल पहले जो है ना सुशांत राजपूत को इसी ड्रग पेडलरों ने जो है मरवा दिया।
अभी जो एक ब्रेव ऑफिसर समीर वानखेड़े वहाँ पे जो कार्रवाई कर रहे थे, उनके ऊपर झूठे आरोप लगाए जा रहे हैं NawabMalik द्वारा, तो इसको कैसे देखती है ये देश की जनता?
देश की जनता इसके बारे में काफ़ी कुछ जानती है और NawabMalik के बारे में भी जानती है, उसके दामाद के बारे में भी जानती है, उसके लड़के के बारे में भी जानती है। ये सारे ड्रग के जो है ना पेडलर हैं, बड़े पेडलर हैं ये, और छोटे पेडलर इनके जो है ना गुर्गे होते हैं। तो NawabMalik तो जो है अपने दामाद और बेटे को बचाने के लिए जो उनके ऊपर अनर्गल जो है ना समीर वानखेड़े के ऊपर जो है इल्ज़ाम लगाता जा रहा है, क्योंकि उसको पता है अगर ये जो है कार्रवाई चलती रही तो तेरे बेटे और तेरे दामाद का भी, और पीछे इसका दामाद जो है अरेस्ट था,
समीर वानखेड़े, समीर वानखेड़े नहीं किया था।
हाँ, उसको भी समीर वानखेड़े ने अरेस्ट किया था। और समीर वानखेड़े जैसे ईमानदार आदमी तो देश के अंदर बहुत ही कम मिलेंगे। और मैं तो ये कहता हूँ कि सुप्रीम कोर्ट को इसमें संज्ञान लेना चाहिए, क्योंकि अगर ऐसे जो ईमानदार आदमियों को ये राजनीति उनको बर्बाद करने में लग गई तो ऐसा ईमानदार आदमी आना ही बंद हो जाएगा और देश का फिर जो क्या हाल होगा वो जो है सोच भी नहीं सकते।
सर, अभी एक जो उनके पिताजी है समीर वानखेड़े के, उन्होंने हाई कोर्ट में, जो बॉम्बे हाई कोर्ट है वहाँ पर उन्होंने एक केस डाला है, मानहानि का केस डाला है इनके ऊपर, NawabMalik के ऊपर, कि ये एक झूठे आरोप लगा रहे हैं उनकी बहन के ऊपर, उनके मृत माँ के ऊपर, इनके पिता के ऊपर। तो ऐसे जो पर्सनल अटैक किए जा रहे हैं उनकी फैमिली पे, उसको कैसे देखते हैं आप?
ये गलत है, बिल्कुल गलत है। उनके इसके NawabMalik की लड़कियां क्या करते हैं ये कोई पूछता है?
NawabMalik की लड़कियों की जायदाद कितनी है ये कोई पूछता है? NawabMalik एक यूपी से चल के जो है आम आदमी की तरह गया था।
कभी कबाड़ी वाले थे, आज वो तीन हज़ार करोड़ के मालिक बन चुके हैं NawabMalik.
तीन हज़ार करोड़ तो खाली देखने में है, जो असली है वो तो कई हज़ार करोड़ और मिलेगी। एक आम आदमी चल के जो बॉम्बे में जाता है उसकी रोटियां खाने के लिए नहीं मिलती उसको। और NawabMalik जो इतने थोड़े समय में जो है ना एक पूरी मिल्कियत का जो है ना मालिक बन बैठा है, ये कहाँ से आया? गलत काम करके ही आया है। इसका पूरा परिवार ही जो है ना ड्रग्स के धंधे में है। और Bollywood, Bollywood का नाम बदल के ड्रगवुड कर देना चाहिए, ड्रगवुड। डेढ़ साल पहले जो है ना सुशांत राजपूत को इसी ड्रग पेडलरों ने जो है मरवा दिया और उसका केस पूरा मुंबई पुलिस जो है दबाती रही, दबाती रही। बिहार से जो है ना एक डीएसपी, एसपी भेजा जाता है वहाँ जांच के लिए, उसको कोरोना का जो है बहाना दे करके चौदह दिन के लिए क्वारंटाइन कर देते हैं, उसकी गाड़ी छीन ली जाती है। तो ये पुलिस भी जो है इसके अंदर ही मिली हुई है। और दिल्ली जो है मुंबई पुलिस का जो पहले जो कमिश्नर था उसने खुद जो है ना सौ परमबीर सिंह, उसने खुद जो जो है ना एक लेटर लिख के सरकार को भेजा कि मेरे से सौ करोड़ की उगाही का जो है ना अनिल देशमुख ने बोला था और मेरे को ऑर्डर दिए थे कि हमें सौ करोड़ की उगाही चाहिए। ये मंथली थी सौ करोड़ की उगाही। अब आम आदमी सौ करोड़ के बारे में कैसे सोचता होगा? और इसमें जो अकेला तो अनिल देशमुख खाने वाला है नहीं, उसमें NawabMalik जैसे और मंत्रियां भी होंगे। रही सरकार जो राज ठाकरे की, उद्धव ठाकरे की, वो तो बेचारा कठपुतली है, उसको तो बस मुख्यमंत्री बनने का शौक था, वो शौक उसका पूरा हो गया। अब वो जो है आगे पीछे से बर्बाद है, करियर ख़त्म है उसका, राजनीति ख़त्म है। आज वो बोलने के मतलब किसी अपने मंत्री को भी ये नहीं बोल सकता कि ये क्या कर रहे हो। अच्छा, मंत्री जितने अनिल देशमुख वो भी NCB का, NawabMalik भी NCB का। कल एक परसों एक बयान आया था शरद पवार का कि जैसे इंदिरा गांधी का जो है ना पंजाब में हाल हुआ था, वो हसर पीएम मोदी का ना हो जाए, इसलिए किसानों को तंग ना करे, ये NCB का है। अब उसमें ये नहीं पता कि वो पीएम मोदी को डरा रहे हैं या खुद पीएम मोदी से डरे हुए हैं, क्योंकि अब ये जो है जांच जो चल रही है ड्रग की, ये पीछे तो हटने वाली नहीं है। समीर वानखेड़े को हटा दिया उस केस से, चार केस उससे वापस ले लिए गए हैं, लेकिन वो केस दिए किसको हैं ये नहीं पता उनको। अब वो दिल्ली NCB करेगी उसकी जांच। इसलिए जो है ना शरद पवार जो है पीएम मोदी को हिदायत दे रहे हैं कि कहीं इंदिरा गांधी जैसा जो है हसर ना हो जाए।
हाँ, और इसी बात से वो डरे हुए हैं कि अब तेरे ऊपर भी पड़ने वाला है डंडा।
अजीत पवार की हज़ार करोड़ की प्रॉपर्टी सीज कर दी गई है।
उसकी वो अकेले ही नहीं है, उसकी बहनों की भी है उसमें, उसकी बहनों की प्रॉपर्टी भी सीज हुई है, अकेले अजीत पवार की नहीं हुई है। वो तो तीन चार दिन पहले हुई है अजीत पवार की, तो उनकी बहनों के ऊपर भी जो छापा पड़ चुका है। वहाँ पर इसने तीन एजेंसियों ने, ईडी ने, सीबीआई ने और इसने NCB ने सौ ठिकानों के ऊपर जो है रेड की थी। इन्हीं के ठिकाने थे वो सारे NCP के। इसीलिए शरद पवार ये बार बार जो है हिदायत दे रहा है पीएम को, क्योंकि उसकी भी अभी गले में फांसी लगने वाली है।
सर ये एक अगला क्वेश्चन है, ये जो Bollywood के कुछ स्टार्स हैं जो हिंदू त्योहारों पे हिंदुओं को जो प्रवचन देते हैं कि बम नहीं फोड़ना चाहिए, दिवाली में ज़्यादा वो मतलब एक तरीके से हिंदू विरोधी जो बयान आता रहता है, अभी आमिर खान का था जो ऐड चला रहे थे कि सड़क बम फोड़ने के लिए नहीं होता, तो ये चीज़ें उनको ईद पे नज़र क्यों नहीं आती है, सिर्फ हिंदू त्योहारों पे ही नज़र क्यों आती है Bollywood वालों को?
देखो, ये तो हिंदुस्तान जब आज़ाद हुआ ना, इसकी नींव तो उसी टाइम रख दी गई थी। तीन हिस्से किए गए थे देश के और तीनों हिस्सों में मुसलमान जो प्रधानमंत्री बने थे। आप इस बात को मेरे को सुन के चौंकेंगे कि मुसलमान प्रधानमंत्री तीन कैसे बने थे। पाकिस्तान का प्रधानमंत्री बना था लियाकत अली खान जिन्ना, और कश्मीर का जो है मुख्यमंत्री बना था शेख अब्दुल्ला, और हिंदुस्तान का जो है ना प्रधानमंत्री बना था जवाहर खान। मैं तो जवाहरलाल नेहरू कहता नहीं उसको कभी, मिस्टर जवाहर खान थे वो। उसने हिंदुओं को क्या दिया? हिंदुओं को एक आरक्षण दे दिया कि आपस में जो है जाति पात में भिड़ते रहो, लड़ते रहो, मरते रहो, और बाकी सारी सुविधाएं जो है ना अल्पसंख्यक का जो है लगा करके तमगा जो है मुसलमानों को दे दिया। अब मुसलमानों के लिए सब कुछ कुछ भी करे देश में वो सब दे दिया। मुसलमानों की कोई मस्जिद जो है आज के दिन जो है गवर्नमेंट के अंडर में नहीं है, ना किसी ईसाई का जो है ना चर्च है, ना कोई गुरुद्वारा है। लेकिन तीन लाख मंदिर जो है ना हिंदुओं के जो है ना गवर्नमेंट के अंडर में है, और गवर्नमेंट उनका चढ़ावा सारा गवर्नमेंट लेती है। हमारे संविधान में ये लिखा हुआ है कि जहाँ जहाँ से जो जो पैसा आता है वो सबको बराबर खर्च होना चाहिए सबके ऊपर। लेकिन हमारे हिंदुओं का जो मंदिर का जो पैसा है वो जो है ना इकट्ठा करके मस्जिदों पर, ईसाइयों पर या गुरुद्वारों में तो होता नहीं, क्योंकि गुरुद्वारे तो अपना खर्चा खुद चलाते हैं, वो इसमें इन्वॉल्व नहीं है। लेकिन खासकर मस्जिदों के ऊपर। अभी मैं एक इंटरव्यू देख रहा था, कोई मुस्लिम था, अमानतुल्लाह खान का आदमी था, वो बधाई दे रहे थे कि जो है ना हमारे अठारह हज़ार रुपये जो है ना उसको मेन मौलवी को, चौदह हज़ार रुपये जो है ना सेकंड को, और बारह हज़ार रुपये एक मुअज्जम होता है इनके, उसको दे रहे हैं।
ये पैसा जो है आएगा कहाँ से? वही हिंदुओं से इकट्ठा किया हुआ पैसा और केजरीवाल सरकार दे रही है। तो ये देश के अंदर शुरू से उन्नीस सौ सैंतालीस से जो है ड्रामा शुरू कर दिया था कि हिंदुओं को ज़्यादा से ज़्यादा बदनाम करना, और उसी का नतीजा जो अब आप कितनी फिल्में देखते हैं, किसी करेक्टर में किसी मुसलमान को गलत दिखाया है, उनको सबको जो है त्याग की मूर्ति, धर्मनिष्ठ सब कुछ दिखाते हैं, लेकिन कोई गुंडा या और कोई रोल होगा वो हिंदू करेक्टर को देते हैं।
हिंदू पंडित, हिंदू ब्राह्मण, कुछ भी हो, सब बुरे हिंदू होते हैं।
हाँ। नहीं, हम जिस दिन हिंदू हिंदू समझ गए हिंदुस्तान के अंदर रहने लग जाएगा ना, उस दिन इनकी दुकानें बंद हो जाएंगी। हमारे अंदर जो है, हमारे दुर्भाग्य ये है कि हम हिंदू बन के नहीं रहते, हम कोई ब्राह्मण है, कोई जाट है, कोई तेली है, कोई तमोली है, कोई खाती है, कोई लोहार है, ऐसे बन के रह रहे हैं। और यही ये चाहते थे, इन्होंने जो है कहीं S T, S C, S T बांट दिए, कहीं ओ बी सी बांट दिए, और कहीं अगड़े और पिछड़े हम बांट दिए, हम लड़ते रहे, मरते रहे आपस में, और ये अपनी रोटियां सेकते रहे।